गुद बॉर्णिंग पढ़ेंगे कुछ नुमेरिकल्स भी पढ़ेंगे आज के क्लास में ठीक है पावर हम पढ़ा रहे थे पावर के यूनिट्स भी बता रहे थे और उस पावर्स के कुछ डिफरेंट फॉर्म्स है फर्मूला है एक ही फर्मूला हम पी इक्वल टू डवलू बाई टी करके बताया थे यूनिट्स बता दिये इसको हमने डिफाइन किया था कि दा रेट अट वेच एलेक्टिकल एनर्जी इस कनवर्ड इंटु दा अनादर फॉर्म या फिर ऐसे कहा था इन दा यूनिट टाइंग एनी इलेक्टिकल और इलेक्ट्रोनिक्स अप्लैंसेज दे एनर्जी इस कॉंजूम्ड इस कॉल्ड पावर उसके बाद पावर का फर्मूला बता दिया था उसी से रिलेटेड कुछ और भी बाते बताके और तब दो चार नुमेर्क्ट्स भी करेंगे थिवरी में भी कुछ चीज़ें शिखेंगे सबसे पहले जैसे हम लोग पावर के बारे में थोड़ा सा दीटेल्स कल पड़े थे अब वही पावर के बारे में थोड़ा फिर से पड़े पावर इकोलिटी क्या होता है दावलू बाई टी दे रीट अफ एनर्जी रिच इस कंजूम बाई यहनी इलेक्टिकल और इलेक्ट्रोनिक्स अप्लाइंस इस कॉल्ड आउर अफ डाट अप्लाइंस अप्लाइंस में कोई व्यूप करण हो सकता है पंखा हो सकता है बल हो सकता है इसके लगा टीवी फ्रेज आइरन कुछ भी हो सकता है और यूनिट टाइम में जितना एनर्जी वो कंजूम करेगा वह उसका पाउर कहलाएगा यूनिट बता दिये थे यह जूल पर सेकंड होता है और जूल पर सेकंड को ही हम लोग वाट भी कहते हैं इसका बड़ी यूनिट हमने कीलो वाट बताया एक और साथ में यह भी बताया था एक हच्पी बताया था होर्स पावर और तो होता है वह 746 वाट के एक्वल होता है आज हम लोग इसी जो फर्म्ला को हम लोग पड़ा कि पी नवल बाइ ट होता है तो इसी से अगर एनर्जी अगर तूच देगा कि एनर्जी बताएक कितना कंजिव हुआ तो उस cases में आप W निकाल लेंगे और वो P into T हो जाएगा अब एनरजी को चाहिए इसे भी दिनोट कर सकते है जब question पुछा जाएगा W से दिनोट के पी का formula और यह बन सकता है जैसे देखो अब लोग W क्या पढ़े थे W की value हम लोग निकाल सकते है potential difference है B equal to हम लोग ने पढ़ा था W by Q इससे अगर W की value निकाला जाएगा तो Q into B हो जाएगा यह कहां से लिखाया है B equal to W by Q by the definition of the potential इसको कुछ equation second माल लेते है यह equation first हो गया अब यहां से अगर हम लोग value को रख दें putting the value of value of W in equation first इसमें अगर रखेंगे तो P equal to P equal to W की value है Q into V तो हम Q into V लिख देंगे और divided by T ठीक है अगेन हम लोग उने क्या पढ़ा हुआ है Q equal to IT भी पढ़े पढ़े है ना Q equal to IT पढ़ाया था therefore P equal to कित्ता हो जाएगा Q के जगा IT लिखेंगे into V upon T T से T cancine हो जाएगा तो यह V into I आजाएगा तो P equal to V I B एक फर्मला होता है इसको P equal to V into I ठीक है दूसरा और एक फर्मला बताते है यह तो P की value निकला V और I के terms में P की value V और I के terms में निकला हम लोग यह भी तो पढ़े है V equal to I R होता है by Ohm's law by Ohm's law ठीक है तो यह value अगर आप इसमें रख दे P equal to V I में तो V के जगा अगर रख दे तो P की value कित्ता आजाएगा V के जगा I R लिख दिया into I अब I into I कित्ना होता है I into I होता है R square I square और यह हो जाएगा R तो P equal to I square R भी एक हमारे पास power का formula आजाएगा यह I और R के term में जग रहेगा तो हम P की value यह formula I square R लगा लेगे अगर V और I के form में होगा तो हम P equal to V यह formula लगा देंगे इसी तरह से हम लोग I को रहना रखना चाहे है मालों I को ही replace करते है तो Ohm's law से ही V equal to I R होता है इससे अगर हम I की value निकालेंगे तो V by R होगा ठीक है therefore P equal to कित्ना आजाएगा गुप भर के मैं लाएगा टेस्टिद दिये थे प्रावर का कई सारफ ना हो गया ठीक है पी equal to अटा है V to I पढ़ा तो V तो V ही रहेगा और I की जो value होगा I वो हम उसके जगा V by R लिख लेंगे तो P equal to एक formula V square by R भी बन गया ठीक है तो इस तरह से हमारे पास power का कई सारफ ना हो गया पी equal to V square upon R एक यह formula याद रखेंगे पी equal to I square R next है पी equal to V to I पी equal to अगर यह charge दिया है तो पी equal to QV upon T यहाँ से हम लोग पी equal to डवलू बाइ टी लिखेंगे अगर energy दिया है ठीक है तो यह different जो है ना फार्म सो सकते हैं और निकलने का तो इसको हम लोग याद रखेंगे ठीक है अभी एक question बहुत ही आसान one marks का पुछा जाता है यह question क्या होता है rating इसको कहा जाता है जो भी किसी bulb पर या heater हो या कोई भी electrical या electronic supplices हो तो उसके कुछी इस तरह से लिखा रहता है जैसे या लिख दिया hundred watt और dash लगा के 220 volt ऐसे लिख दिया ठीक है ऐसे लिखा होता है bulb पर उपर देखना है टीव लाइट उपर भी लिखा रहता है iron उडन होगा वहाँ पर भी देखना होता है इसको कहा जाता है rating इसको क्या कहते है rating तो question आता है what does it mean तो इसका क्या और्थ होता है अगर ऐसे लिखा हुआ है तो इसका क्या मतलब है अगर इस तरह से rating लिखा है रेटिंग किसपे लिखा है अगर bulb पर ही लिखा है bulb इप बल्ब हैज रेटिंग लिए यह वाला रेटिंग अगर लिखा है तो इसका मीनिंग क्या है थिक है तो इस मीनिंग को समझते हैं कि इसका क्या मीनिंग है देखो यहाँ पर 220 V लिखा है तो 220 V लिखा है तो वोल्ट किस चीज का यू निट होता है बताओ तो पॉटेंशियल डिफ्रेंस या वोल्टेज का ठीक है और वाट किसका ये डबलू इंडिकेट्स कर रहा है वाट को तो वाट किसका यूट होता है पावर का, ठीक है, W अगर लिखाओ गाई तरसे यहां पे 220W, 30W तो यह बात पढ़ा जाता है, वैसे ही यहां 100 बात लिखा है और यहां 220 बोल्ट लिखा है, तो इसका मिनिंग यह होता है, कि जब हम इस बल्ब को, बल्ब हो, हीटर हो, इलक्रिक फैन हो, जो भी हो, उसको हम 220 बोल्ट पर जब अपरेट करेंगे, तब जाकरके उसको जो एनर्जी जो कंश्यूम होगी, उस अप्लाइंस पर है, यह नहीं बल्ब है तो बल्ब द्वारा, वो वन सेकेंड में 100 जूल एनर्जी कंश्यूम होगी, यह 100 वाट एनर्जी कंश्यूम होगी, क्योंकि हम लोग पावर का फ़र्मुला डवलू बाई टी पढ़ेते हैं, डवलू का यह नहीं बल्ब होता है, जूल और टाइम का होता है सेकेंड, तो इसी को जूल पर वही बात कहा जरता है तो हम कह सकते हैं कि when bulb is operated at 220 volt then the energy consumed by the bulb in one second is 100 joules तो यही इसका मीमिन होता है ठीक है आंसर हमने इसका क्या बताया when when electric bulb when electric bulb is operated operated at 220 volt then the energy energy consumed consumed by the bulb in a one second one second is 100 joules ठीक है यह जब हम लोग 220 volt को प्रेट करेंगे one second में यह 100 joules energy जो होगी वो consume होगी यही इसका मीनिम होता है ठीक है अब इसमें एक important point थ्यान लखेंगे कि अगर voltage जो है 220 volt से कम होगा जो भी यही रेटिंग लिखा हुआ है बल्ब हो, फैन हो यह कोई भी डिवाइसेस हो जो भी रेटिंग लिखा है उस रेटिंग voltage से अगर voltage लो होता है तो पर सेकंड जो energy कंजिम होती है रेटिंग वैलू से कम होती है जैसे यहाँ पर 220 volt लिखा है लेकिन मांग दो अगर voltage 220 नहीं आतर की वो 200 volt आ रहा है या 150 volt आ रहा है उस cases में पर सेकंड बल्ब के द्वारा जो energy कंजिम होगी वो less than 100 होगी, 100 नहीं होगी ठीक है, बात समझ में आ रहा है यह क्या बोल रहा है जो भी rating value है उस rating value से low voltage पर less energy कंजिम होगा इसी तरह से जो भी rating voltage है, उस voltage से high होगाने पर जैसे 220 volt लिखा है और 300 volt होगया 300 volt होगया उस cases में पर सेकंड एनर्जी कंजिम जोगी वो 100 जूल से more than होगी, यह नहीं ज्यादा होगी ठीक है, तो यह rating से related one marks का एक question आता है, इसको हम लोग फ्यान रखेंगे, अब एक और वी question आता है, वो भी board examinations के लिए important है CVSC में भी आया हुआ था 2018 के साथ board examinations में था, और तुम लोग 9th class में भी पढ़े हो, लेकिन फिर भी बता देते हैं, यह next question हमारा एक आता है convert convert one kilowatt hour into joule चीक है one kilowatt hour को किसमें बदल देना है, joule में बदल ला अब देखो watt को तुम लोगों ने अभी समझा कि क्या चीज होता है, power की यह चीज होती है, अब उसके साथ kilo लग दिया है, kilo मतलब हो गया one thousand, hour का मतलब हो गया घंटा, ठीक है, hour यानि time दिया होगा है, तो kilowatt hour, अगर यह नाम सुने हो, तो ठीक है, जो लोग नहीं सुने है, जिनको नहीं पता है, तो कहो उसको divide, मतलब उसको बता दू, फिर आगे इस question को कराने, आता है सबको, आ देजे, नहीं सब बता देजे, अच्छा, देखो जो घरों में हैं, जो हम लोग बिजली का दिल आता है, या यूनिट्स आता है, यूनिट्स, वह होता है कि कोई भी appliance, कोई भी appliance, ए गंटे में, अगर 1000 watts, यानि कि उतनी energy का unit करते हैं, यह देखो यहां दीक देता हूं, number of units जो होता है, क्या होता है, watt into hour divided by 1000, watt को 1000 से divide करोगे, तो kilowatt बन जाता है, kilowatt, ठीक है, और यह आजाएगा hour, यानि एक गंटे में, अगर एक kilowatt energy किसी appliance थर्च होती है, तो उसको one unit कहते हैं, या कि अगर एक kilowatt का में हो, balance से कम हो, तो हम कहेंगे, energy consumed one thousand watt, अगर हम watt बोलेंगे, तो 1000 watt बोलेंगे, और kilo, kilo बोलेंगे kilo, तो kilo का मतलब ही 1000 होता है, तो जब हम kilo बोलेंगे, तो kilowatt एक साथ, तो वहाँ पर one लगेगा, one kilowatt, one kilowatt, जो लोग पढ़े थे तो ठीक है, नहीं पढ़े हो जाने कि, one kilowatt जो होता है नो, one kilowatt मतलब होता है, 1000, 1000 हो गया, watt मतलब watt या, Joule per second, DC को कहते है, Joule per second, ठीक है, तो अगर कोई भी appliance, एक घंटे में, यहाँ इसके साथ hour लग गया ना, एक घंटे में, अगर एक kilowatt energy consume करती है, तो उसको one unit कहते है, if any electrical or electronics appliances, energy consumed one kilowatt in one hour, then it is called one unit, या फिर ऐसे बोलेंगे, if any electrical or electronic, electronic supplies, energy consumed in one hour is 1000 watt, then it is called one unit, इसी दिए जहाँ पर जो हमने unit का फर्मा लिखा हुआ है, जहाँ पर इसको हमने watt को एक 1000 से डिवाइड कर दिया, तो यह बन जाएगा kilowatt, और इंटू आवर, number of units equal होता है, watt into hour upon 1000, watt किस चीज का unit होता है, अभी हम लोग ने पढ़ा था, watt किस चीज का unit होता है, इलेक्स पावर का, पावर का, तो हम उस watt के गज़ा पी भी लिख सकते हैं, और आवर होता है टाइम का unit, तो P into T upon 1000 भी, P into T upon 1000 भी हम लोग इसको लिख सकते हैं, फर्मला में, जो हमारे पास question में दिया रहेगा वह सकते हैं, तो आपको P पावर है और T टाइम है ठीक है, और टाइम को में लेना है आपके पावर में, अब उसके बाद देखो, यह तो वही जो कीलो वाट आवर होता है, कीलो वाट आवर, कीलो वाट आवर, यह क्या कहलाता है, यह यूनिट है किस चीज़ का, अगर हम कीलो वाट के बाद लिखते हैं, कीलो वाट पावर काड़ियन ठोजाता है, और कीलो वाट आवर पुड़ा लिखेंगे, तो इक रसके यह एनरजी का यूनिट होगा, किलो वाट आवर किसका हमेट हुआ एनर्जी का है ठीक है तो कैसे वान किलो वाट कितने एनर्जी एनर्जी का हमेट हमार का जूल होता है वान किलो वाट आवर कितने जूल के पल होगा इसको हम लोग कंवर्ट करना सिखेंगे ठीक है कि वान कीडो वाट को जूल में हम लोग कनवर्ट करेंगे कि तो इसको बताने जा रहा है कि बोर्ड इक्सामिनेशन में कई बार पीछा गया है तो इसको हम बता दे कनवर्ट बढ़िया नहीं लिख रहा है कनवर्ट वान कीलो वाट आवर इन्टू जूल चीक है एक कीलो वाट आवर को जूल में कनवर्ट करना है कैसे कनवर्ट करेंगे लिखेंगे किसी इसका सुल्यूप्शन है आपके वान कीलो वाट आवर एक्वाल वान तो वह नहीं होता है कीलो का मतलब अमने बताया 1000 या 1000 लिखते हैं वाट का मतलब वाट बुलता वान जूल पर सेकेट को कहा जाता है वन वाट इन्टू आवर आवर का मतलब होता है 60 मिनर्ट या मिनर्ट को सेकेंड में कनवर्ट करेंगे तो 60 इन्टू 60 सेकेंड ये वान इन्टू 1000 इन्टू 1000 लिख लिया इन्टू 6 इन्टू 6 होता है 36 और 36 पे 00 ये सेकेंड है और ये सेकेंड पार माइनस 1 है प्लास 1 से माइनस 1 कैंसिल हो जाएगा जूल बचेगा ये है इतना सिर्फ नमबर अगर लिया जा है तो 36 है 36 है और ये दो जीलो इसका अब तीन जीलो इसका यानि ये आगे बन जाएगा 36 इन्टू 10 टू दी पावर 5 जूल ये 1 किलो वाट आवर को हम दोग चेंज कर रहे हैं जूल में लेकिन फिजिट्स में क्या होता है जैसे 10 टू दी पावर 3 से ज़्यादा का टर्म आने लगता है तो उसके से महम उसको order form में लिखते है order form ये order form क्या होता है decimal point को हम लोग कहां रखते है 1 से 9 के बीच के डिजिट्स 1 से 10 के बीच यानि की 0 नहीं लिया जाएगा जैसे यहां बता रहे है decimal point जैसे यह 0.05 है यहां point से पहले 0 है तो यह standard form में नहीं है यह order form में नहीं है decimal point यहां पर होता इस जगह 5 के पास और तब हम 5.0 into something कुछ भी लिखते है जो भी पावर होता तो हम लोग उसको क्या गईते है यह order form कहलाता है यानि decimal point से ठीक पहले decimal point से ठीक पहले एक digit होता है और वो digit जो होता है एक से ले करके 9 तक 1 to 9 0 भी एक digit होता है तो 0 से अगर 9 तक जाते हैं तो total 10 digits होते हैं लेकिन इसमें जो point से ठीक पहले जो decimal point से ठीक पहले जो digit होगा वो क्या होगा 1 हो सकता है 2 हो सकता है 3 हो सकता है इस तरह से last 9 तक हो सकता है ठीक है तो केमल और केमल दो बात इसमें मैं बोलगा हूँ सबसे पहली बार कि decimal point से ठीक पहले 1 से लेकि 9 तक की ही digit हो सकती है और decimal point से ठीक पहले cable और cable एक ही digit होना चाहिए दो digit नहीं होना चाहिए तो उसी को हम order form कहते हैं या standard form तो यहाँ पर order form या standard form अगर हम लिखना चाहें तो यहाँ पर है 36 अब decimal point हमको 3 और 6 के बीच में जब रखेंगे तब decimal point से ठीक पहले हमारे पास एक digit आएगा और वो आएगा 3 इसके लिए अगर हम इस 36 में 10 से divide कर दूँ पहले divide and then 10 से multiply कर दूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा फर्क पड़ेगा फर्क नहीं पड़ेगा 10 से जब इसमें divide करेंगे तो यह जाएगा 3.6 into या 10 की power 1 है या 10 की power 5 है तो यह हो जाएगा 10 to the power 6 joule तो इस तरह से हम लोग यह याद रखेंगे कि 1 किलो बाट आवर जो है एनरजी का यूनित होता है और इसकी जो value होती है जूल में वो 3.6 into 10 to the power 6 joule होता है यह CBSE board examinations में यह दो तीन बार आचुका है ठीक है? पीछला जो हमने question बताया वो भी board examinations में आया है कई बार CBSE के लावा कई other states boards में आया है और यह जो 1 किलो वाट आवर बता रहे हैं यह भी पुछा गया है यह दोनों चीज़े ध्यान रखते हैं ठीक है? नेट्स जो हमारा question है वो पोड़ा सा heating effect of electric current से related है ठीक है? तो उसको देखते हैं heating effect of electric current जो भी topic रह जाएगा उसको हम लोग पादमेट पढ़ लें heating effect effect of electric current ठीक है? heating effect of electric current क्या है इसका theory और क्या है heating effect? ज़र हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि किसी भी conductor में charge flow होता है due to the movement of free electrons जब भी movement होता है किसी भी चीज में तो वहाँ पर क्या होता है? kinetic energy होती है होती है ना? कुछ चीज मूग करेगा तो kinetic energy होगा तो किसी conductor में किसी conductor में current flow होने का ज़रीजन है वह होता है due to the flow of charge और due to the flow of free electrons ठीक है? charge flow करेगा तो current भी flow करेगी charge नहीं flow करेगा current भी नहीं flow करेगी अब माल लेते हैं कि कोई एक हम conductor ले लेते हैं जैसे एक example देते हैं electric heater का नाम सुना होगा heater या होगा भी घर पे electric heater ठीक है electric heater होगा electric heater है तो जाहिर से बात है कि बिजली से ही चलेगा जब हम इसको power supply देंगे heater को तो electric energy पास करती है wire के थू electric energy wire के थू पास करती है और पास होने के बाद heater में heating element लगा होता है तो वो क्या कुछता है heat हो जाता है क्या हो जाता है heat हो जाता है जो electrical energy हमने पास कराया wire के थू तो वो क्या हुआ electrical energy energy जब हमने wire के थू पास कराया तो वो heat में convert हो गया तो यह electric heater में हुआ इसी तरह से गीजर होता है इसमें भी हम लोग जब current पास कराते हैं तो वो गीजर का पानी मतलब उसमें जब पानी रखा रता है उगर्म हो जाता है उसमें भी heating element ही होता है इसी तरह से एक और example देते हैं electric bulb electric bulb क्या करता है electric bulb glow करता है यह glow कैसे करता है यह glow करता है electrical energy से किक है और electrical energy को वो convert कर देता है किस किस चीज में एक तो heat भी bulb को छूना जरा गर्म भी लगता है छूने पे थोड़े देर बल्ब को जला दो गर्म हाथ जलने लएगा तो एक तो गर्म करता है इसका मतलब heat energy में convert करता है और दूसरा है कि बल्ब हम लोग क्यों यूज करते हैं बल्ब है LED है ट्यू लाइट है उजाले के लिए यह प्रकास के लिए लाइट के लिए तो वो light में भी यहनि light energy में भी convert करता है तो इस तरीके से bulb हमारा क्या करता है electrical energy को किस में convert करता है heat और light energy में convert करता है ठीक है heat energy और light energy में convert कर देता है तो इस तरीके से अब हम लोग क्या कहा है क्यों convert क्यों करता है इसका भी region सुनो हम लोगों ने पढ़ा P equal to W by T ठीक है और W को हम लोग W की जब value लिखेंगे तो P into T लिख सकते है P को हम लोगों ने V into I पढ़ा अभी कहां से आया कैसे आया सब समझा दिये थे पिछे तो W equal to V I T हो गया V equal to होता है I R तो हम यहां पे V के जगा I R लिख लिए और ये I into T I into I कितना होता है भई I into I होता है I square और ये होता है R T तो W equal to आगया I square R T यानि जो हमारा electrical energy था I square R T यही energy जो है electrical energy energy यही जो है ना converts होता है into the heat energy heat energy चीक है electrical energy किसमें convert हो जाता है heat energy में convert हो जाता है इसलिए हम W के जगा पर H लिख देते हैं heat के नाम पर और ये I square R T आजाता है तो H equal to I square R T आजाता है तो इस equation से दो बाते हैं इस मेंrende भी पास होना चाहिए तो तब वो current तब वो क्या होगा electrical energy heat energy में convert होगा और इसी effect को हम लोग heating effect of electric current कहते हैं क्या definition क्या हो गया definition हो heating effect का क्या definition लिखेंगे when electrical energy, electrical energy, energy is converted into the heat energy heat energy due to their resistive property due to its लिखेंगे ताँ due to its resistive resistive का मतलब resistance होना जरूरी है resistive property then it is called heating effect of electric current heating effect of electric current ठीक है अब एक बात और आती है इसमें हमने वहले तो पढ़े लिया सपढ़िया जब भी हम लोग कोई concept पढ़ते हैं कोई definition पढ़ते हैं तो उसमें एक चीज़ बढ़ता है कि example और example के साथ-साथ explanation तो हम तुम लोग को पढ़ाया पहले हमने एक्जामपल दिया उसको explain किया समझाया इसके बार definition लिखा तो हम simply यहां पर example में क्या कर देते हैं एक्जामपल में यहां पर हम लोग लिख देते हैं कौन-कौन साथ लिख देंगे एक example में जश्मने कहा electric electric heater लिखा नहीं और क्या होसबता है geezer geezer का spelling लिख लेना और क्या क्या होता है और इस क्या क्या प्रूइस करता है heater के लवा iron electric iron होता है प्रेश जिससे करते हो कपड़ा electric iron ठीक है एक emulsion rod होता है emulsion rod ठीक है जिससे पाने गरम किया जाता है तो यह सब चीजें जो है heating effect से related है ठीक है और जैसे question इसी में ही पुछा जाता है जैसे bulb हो गया bulb LED light है और tube light है tube light तो पहले क्या था ना यह example आई है एक दूसरा question मता रहा है हाँ बोलो सर ये एमी मीटर और ये गालवो मीटर में डिफरेंस क्या होता है एमी मीटर और गैलवेनो मीटर होगा अमीटर और गैलवेनो मीटर होगा अमीटर करेंट को मीजर करने का instrument है डिवाईस है गैलवेनो मीटर जो है किसी भी कंडॉक्टर में करेंट की सेंसितिविटी को मेजर करता है यानि करेंट इसे पास हो रही है कि नहीं हो रही है बोल्ट मीटर बोल्टेज मेजर करता है बाकी एक और डिवाइस होता है जिससे हम लोग Multimeter के नाम से जानते हैं Multimeter इस Multimeter से हम लोग बहूँ सारी चीज़े पता कर लेते हैं इसी से Voltage भी measure कर सकते हैं Resistance की Value भी Find Out कर सकते हैं कि कितना Ohm का है Current पता कर सकते हैं ठीक है? Voltage, Resistance, Current इसके अलावा उसमें कुछ ट्रांजिस्टर्स होते हैं एन पी एन पी यह सब पढ़ा जाता है बड़े क्लास्स में है तो उसको भी हम लोग पता कर सकते हैं जहां पर हम लोगों को वोल्टेज से परिश्चित हैं रेजिस्टेंस बता दिया है करेंट यह सब चीजे मल्टी मीटर से मेजर किया जात कि इंस्टूमेंट इंस्टूमेंट कॉल्ड ऑमीटर यह एस्से लिखा रहता है ऐसे सिंबल इसका बनता है यह गोल बना दिया जाएगा इसकी उपर ऐसे बना होता सबीट में यह दोट यह पर पेंश, तो यह a metr होता है, फिर होता है एक गोल्ट metr के लिए इसे गोल बना रहेगा, ए जोल नहीं रहा है, का है, इसमें स्चाइए नहीं है टर्च वाला पेन है, यह V लिका रहता है, एसे गोल बना के V, एक तरफ प्लस, एक तरफ माइनस, क्य बोल्ट मीटर में एक प्लस और एक माइनस से जोजख किया जाद एक प्लस माइनदनों होता है और कुछ कुछ कूछी ना पुछी हो heating effect में सभ्षक्त में हेजिगार म tortilla जाने अला है ही है दो करना है ठीक है और ये हीटिंग एफेक्ट्क चोंग प्रोडूइस करता है दिब्यू तुदग दा रेजिस्ट्टिप प्रोपाइटिग अफर कंडॉक्ट्र कर यानि उसके अंदर रेजिस्टेंस होता है इसलीए वह करेंट हीट प्रोडूइस करता है Histance को जीरो कर दिया है तो current हीटिंग इफेक्ट नहीं प्रोडूस करेगा और यह तो होगे